सो now अपन ने लास्ट वीडियो के अंदर हुक को तो रेडी कर लिया, अब अपन चाहेंगे उस, कि उस हुक को यूज़ करके अपन एपीआई को फेच कर सकें। तो वेल देखिए यही वो रिजर्वेशन कंपोनेंट है जिसके अंदर वो बटन है जिसके जिस पे प्रेस करके अपन चाहते हैं कि एपीआई कॉल हो। सो ओवरऑल अब अपने को उस हुक को यहाँ पे इंप्लीमेंट करना है, लेकिन इंप्लीमेंट करने से भी पहले अगर अपन इन एंड पॉइंट्स को देखें, लाइक यहाँ पे पार्टी साइज है, सारी चीज़ें हैं, तो अपने को इन सबकी वैल्यू चाहिए होगी। तो चलिए एक काम एक ही स्टेप को शुरू से करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं उस हुक को यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा ताकि मैं यूज़ कर पाऊँ। तो क्योंकि वो हुक है तो सबसे ऊपर जाएगा, तो मैं यहाँ रिजर्वेशन कंपोनेंट में बनाता हूँ कॉन्स्ट, मैं डिस्ट्रक्चर करूँगा जो भी यूज़ अवेलेबिलिटी हुक मुझे प्रोवाइड करेगा, एंड मैं यहाँ पे करता हूँ यूज़ अवेलेबिलिटी, एंड इस हुक को मैं यहाँ से इंपोर्ट कर लूँगा एंड कॉल भी कर दूंगा यहीं पे। सो now ये जो अवेलेबिलिटी हुक है ये अपने को कुछ चीज़ें देगा, तो उसको मैं यहाँ से इंपोर्ट कर लेता हूँ कि अपने को क्या क्या देगा। तो well something like that, and मैं इसे कट करता हूँ। यहाँ पे आके मैं करूँगा तो मुझे यहाँ पे डेटा देगा, अपने को यहाँ पर एरर देखने को मिलेगा एंड अपने को यहाँ पर लोडिंग स्टेट भी देखने को मिलेगी। मैं इसे कट करता हूँ, तो लोडिंग स्टेट को मैं यहाँ से ले लेता हूँ एंड लास्टली मुझे मिलेगा वो फंक्शन जिसको मैं कॉल करके डेटा को फैच कर सकता हूँ। सारी चीज़ें मैंने यहाँ से इंपोर्ट कर ली। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि इस फंक्शन को कॉल करूँगा जैसे बटन पे प्रेस हो। तो मैं नीचे आता हूँ एंड नीचे आके देखिए ये अपने पास बटन रहा। मैं यहाँ पे करूँगा कि जैसे ही इसके ऊपर ऑन क्लिक हो, मैं यहाँ पे क्या करूँगा ऑन क्लिक एंड मैं करूँगा हैंडल सबमिट, ठीक है, और मैं इसे यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। वेल देखिए अब क्योंकि अपने को यहाँ पे इन इनपुट बॉक्स की वैल्यू को हैंडल करना है, तो मैंने आपको पहले ही लॉगिन और साइन अप जब फॉर्म बनाया था तब मैंने आपको बताया था किस तरह से अपन रिएक्ट हुक फॉर्म को इस ऐसी चीज़ों में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आप चाहें तो अभी भी ये जो फॉर्म आपके सामने ओपन है जिसके अंदर अपन पार्टी साइज, टाइम और डेट को ले रहे हैं, इसमें भी आप रिएक्ट हुक फॉर्म को इंप्लीमेंट कर सकते हैं, इन चीज़ों को ईजिली कर सकते हैं। मेरा मोटिव आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम चीज़ों को बताना ताकि आप हर यूज के सिनेरियो के अंदर हर चीज़ को यूज कर पाएँ। इस सिनेरियो के अंदर मैं रिएक्ट हुक फॉर्म को बड़ी ईजिली से यूज कर सकता हूँ, लेकिन मैं आपको नए कॉन्सेप्ट से इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा जिसकी भी आप हेल्प ले सकते हैं। अगर आप किसी थर्ड पार्टी लाइब्रेरी को यूज़ नहीं करना चाहते तो चलिए इस फॉर्म को अपन बिना किसी लाइब्रेरी के हैंडल करते हैं, पर उससे भी पहले इस फंक्शन को इंप्लीमेंट करते हैं। तो मैं हैंडल सबमिट को यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड ऊपर आके यहाँ पे इसे क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर अब एक नया फंक्शन क्रिएट करूँगा। तो मैं करता हूँ कॉन्स्ट हैंडल सबमिट, ये होगा एक function and here we go something like that. अब इस फंक्शन में मैं क्या करूँगा, फेच रेस्टोरेंट जो भी अपने अवेलेबिलिटी हुक बनाया था, ये जो फंक्शन बनाया था इसे कॉल करूँगा। एंड इसे कॉल करने के लिए मुझे कुछ पैरामीटर्स इस, इसमें पास करने हैं। तो मैं यहाँ पर करता हूँ एक ऑब्जेक्ट एंड इस ऑब्जेक्ट के अंदर मुझे कुछ चीज़ें देनी है। देखिए क्या क्या देना है, तो मैं जैसे कंट्रोल स्पेस करूंगा इतनी तरह की चीज़ें मुझे यहाँ पे देनी है। तो मैं एक एक करके चीज़ें प्रोवाइड करता हूँ। डेट करंटली मैं एक एम्प्टी स्ट्रिंग कर देता हूँ। फिर अपने पास आता है यहाँ पर पार्टी साइज, इसे भी मैं करंटली एम्प्टी स्ट्रिंग कर देता हूँ। देन अपने पास आता है यहाँ पे स्लग, इसे भी मैं एम्प्टी स्ट्रिंग कर देता हूँ। एंड अपने पास आता है फिर टाइम, तो इसे भी मैं एक एम्प्टी स्ट्रिंग कर देता हूँ। इसे फॉर्मेट कर लेता हूँ। ये तो ये यहाँ पे फॉर्मेट हो गया, मेरे पास slug, date, time, party size करके यहाँ पे ऑप्शन आ गए। अब एक एक चीज़ को शुरू से हैंडल करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो स्लग कहाँ से लाएंगे? वेल, मैं भी चाहूँ तो यहाँ पे थोड़ा बहुत कोड लिख सकता हूँ, स्लग को ग्रैब कर सकता हूँ, लेकिन अपन स्लग को प्रॉप ड्रिलिंग से भी ला सकते हैं क्योंकि ये जो कंपोनेंट जहाँ पर माउंट हो रहा है उसके पास स्लग है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। मैं इसे यहाँ से सेव करता हूँ एंड आपको सीधा लेके चलता हूँ उस कंपोनेंट के अंदर जहाँ पे मैं इस रिजर्वेशन कंपोनेंट को माउंट कर रहा हूँ। तो वो जो कंपोनेंट है अपना वो है रेस्टोरेंट के स्लग का page dot T S X, ठीक है। यहाँ पर page dot T S X के अंदर अपन रिजर्वेशन कंपोनेंट को माउंट कर रहे हैं एंड हम सभी जानते हैं कि page dot T S X जो है वो रेस्टोरेंट को फेच कर रहा है एंड यहाँ पे स्लग को ले रहा है। तो सिंपल सा मैं यहाँ पर आऊँगा एंड रिजर्वेशन कंपोनेंट के आगे इसे कहूँगा कि आपको स्लग भी एक्सेप्ट करना है एंड स्लग की वैल्यू होगी जो भी रेस्टोरेंट का स्लग है, तो रेस्टोरेंट डॉट स्लग, ठीक है। इसे मैं यहाँ से सेव करता हूँ। अब रेस्टोरेंट कंपोनेंट के अंदर मुझे स्लग को इंपोर्ट भी कराना होगा, तो मैं क्लोजिंग टाइम के बाद अब एक्सेप्ट करूंगा स्लग को एंड स्लग का यहाँ पे टाइप भी असाइन कर दूंगा कि मेरे पास जो स्लग है वो एक स्ट्रिंग होने वाला है एंड here we go. अब इस स्लग की इस स्लग को मैं यूज़ करूंगा नीचे, तो यहाँ पर मैं नीचे आता हूँ एंड अब मुझे स्लग की वैल्यू हटा देंगे सिंपल सा, एंड ये उस बाय डिफॉल्ट स्लग को ग्रैब कर लेगा। स्लग अपना डन हुआ। अब बाकी की सारी प्रॉपर्टीज अपने एक फॉर्म की प्रॉपर्टीज हैं, तो चलिए उन्हें हैंडल करते हैं। अगर अपन किसी थर्ड पार्टी लाइब्रेरी का यूज नहीं करते देन अपने पास दो बहुत ही कॉमन यूज केसेस हैं फॉर्म को हैंडल करने के लिए। या तो मैं इन सभी के लिए एक स्टेट बनाऊं एंड स्टेट के अंदर उन वैल्यूज को स्टोर करा लेता हूं एंड लास्टली स्टोर की स्टेट की वैल्यूज को यहाँ पे एक्सेस कर लूंगा। बहुत अच्छा वे है और बहुत ही जल्दी इंप्लीमेंट भी हो जाएगा। लेकिन अगर आपको Performance चाहिए देन हेयर यहाँ पे एक बहुत बड़ा कैच है एंड मैं दिखाता हूँ आपको कैसा कैच है। एक पल के लिए मानते हैं यहाँ पे देखिए पार्टी साइज ऑप्शन को मैं रेंडर कर रहा हूँ, जहाँ पर मेरे पास ऑप्शन हैं एंड ये एक सेलेक्ट इनपुट बॉक्स है। अगर मुझे यहाँ पे स्टेट की हेल्प से इसका डेटा मैनेज करना है तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इधर आऊंगा एंड यहाँ पर दो चीजें करूंगा। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर करूंगा वैल्यू और इसकी वैल्यू असाइन कर दूंगा एक स्टेट से, ठीक है। फिर मैं यहाँ पे एक और फंक्शन गाने वाला हूँ जिसका नाम है ऑन चेंज, कि अगर इनपुट बॉक्स की वैल्यू कभी भी चेंज हो तो क्या हो। अब यहाँ पे आप एक चीज़ बहुत ध्यान से नोटिस करना, जब जब पार्टी साइज की वैल्यू चेंज होगी तो अपन ने ऑन चेंज मेथड लगा रखा है, तो जब भी जब ये वैल्यू चेंज होगी तब तब वो स्टेट चेंज होगी एंड जब जब वो स्टेट चेंज होगी ये पूरा कंपोनेंट री रेंडर होगा। वेल, ये भी इतना बड़ा Performance इशू नहीं है क्योंकि वो सेलेक्ट ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो बार करने वाला है, इससे ज़्यादा नहीं करेगा। लेकिन अगर आप किसी ऐसे इनपुट बॉक्स पे सेलेक्ट की वैल्यू लगाते हो जहाँ पे आप टेक्स्ट इनपुट बॉक्स ले रहे हो, नहीं समझे, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे मेरा बनाना पेज ओपन कर लिया जो कि ऑफकोर्स कोई रेस्टोरेंट यहाँ पे है नहीं, क्योंकि मुझे जो चीज़ दिखानी है वो है sign in and sign up button. मैं जैसे यहाँ पे साइन इन बटन पे प्रेस करूंगा आपके सामने एक मॉडल पॉपअप होता है जिसके अंदर आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे मान लीजिए मैं यूज स्टेट का यूज करता हूँ कि एक एक वैल्यू जब जब चेंज हो तब तब ये UI री रेंडर हो। अब यहाँ पे मान लीजिए मेरे मेल एड्रेस में है twenty letters like A I N Shumi at the rate Yahoo dot com, तो इसके अंदर जितने भी करेक्टर्स मैंने भी टाइप किए ना उतनी टाइम्स आपकी UI री रेंडर होगी। और रिएक्ट का यही सबसे बड़ा ड्रॉबैक है कि आप UI को बार बार री रेंडर कर रहे हैं। वेल अगर आप सही टेक्निक्स का यूज करें तो आप अपनी री रेंडरिंग बचा सकते हैं, लेकिन मेजोरिटी केसेस में जब बेसिक एप्लीकेशन अपन डेवलप करते हैं तो इन चीज़ों का ध्यान नहीं देते। लेकिन जब आप प्रोडक्शन लेवल पे अगर बार बार ऐसे री रेंडर करेंगे ना, हर चीज़ री रेंडर होगी, तो एक बहुत बड़ा Performance इशू आपके सामने आ जाएगा। आपकी एप्लीकेशन या तो क्रैश कर जाएगी या हैंग होने लग जाएगी, क्योंकि आपके प्रोसेसर पे बार बार बहुत सीपीयू लोड पड़ रहा है चीज़ों को री रेंडर करने का। हालांकि होगा तो यही चीज़ री रेंडर, लेकिन स्टिल मान लीजिए आपने यहाँ पे भी री रेंडरिंग लगा रखी है, यहाँ पे भी लगा रखी है, यहाँ पे भी लगा रखी है, हर चीज़ अगर बार बार री रेंडरिंग होगी तो आपकी वेबसाइट वीडियो की तरह बन जाएगी जिसमें फ्रेम बाय फ्रेम हर चीज़ री रेंडर हो रही है। इसलिए हमें Performance का बहुत ध्यान रखना होता है, री रेंडरिंग का ज़्यादा ध्यान रखना होता है कि चीज़ें ज़्यादा री रेंडर ना हो रही हो। खैर मैंने इतनी बड़ी स्पीच तो दे दी, लेकिन यहाँ पर चीज़ का इतना वैल्यू नहीं है क्योंकि सेलेक्ट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो बार चीज़ें री रेंडर होगी।
बट स्टिल चलिए मैंने प्रॉब्लम तो बता दी, मैं बताता हूँ सोल्यूशन क्या है इसका। वेल देखिए एक और हुक है जिसको आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं वैल्यू रीड करने के लिए, और वो है यूज रेफ। यूज रेफ की मदद से आप इसका एक रेफरेंस क्रिएट कर सकते हैं, देन उसकी वैल्यू रीड कर सकते हैं, सेम जैसे अपन document dot get element by ID से नॉर्मल जावास्क्रिप्ट के अंदर करते थे। वेल तो ये कैसे करेंगे, चलिए मैं दिखाता हूँ। क्योंकि ये एक हुक है तो अगेन मैं यहाँ पे ऊपर ही ऊपर आऊंगा एंड यहाँ पर इसको करूंगा। तो जिस चीज़ को मैं यहाँ पे करने वाला हूँ वो है यूज रेफ, जो मुझे इंपोर्ट करना होगा रिएक्ट से, तो मैं कर देता हूँ यूज रेफ, इससे मैं रेफरेंस क्रिएट कर पाऊंगा, something like that, use ref. अब मैं यहाँ पे आता हूँ नीचे एंड मैं तीन रेफरेंसेस बनाऊंगा। पहला किसके लिए, पहला अपना होगा select box for party size, दूसरा होगा अपना टाइम के लिए, आ, कहाँ गया टाइम, ये अपना डिस्प्ले टाइम के लिए, एंड अपना होगा एक डेट के लिए। वेल डेट के लिए तो क्योंकि अपन एक अलग से कंपोनेंट बना ही रहे हैं, इसको ऑन चेंज में हैंडल कर ही रहे हैं, तो इसके लिए नहीं करेंगे, लेकिन बाकी जो दो बचे हैं इनको अपन रेफरेंस हैंडल करेंगे। तो यहाँ पर मैं ऊपर आता हूँ एंड अब अपन क्रिएट करेंगे रेफरेंस। तो यहाँ पर मैं करता हूँ सबसे पहले सेलेक्ट बॉक्स के लिए, तो मैं करता हूँ सेलेक्ट बॉक्स रेफ, ठीक है, या फिर मैं सेलेक्ट रेफ भी कर सकता हूँ, select ref is equals to use ref, use ref, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको टाइप भी डिफाइन कर देता हूँ कि किस तरह के एच टी एम एल एलिमेंट के ऊपर हम रेफरेंस लगाने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ H T M L select element, ठीक है, ये टाइप आप इसे दे देंगे टाइपस्क्रिप्ट पे, तो ये इसको पता चल जाएगा कि ये एक सेलेक्ट रेफ के ऊपर लगने वाला है। वेरी सिंपल, मैं इसे यहाँ से कॉपी करता हूँ और अब मैं सीधा आ जाता हूँ अपने सेलेक्ट बॉक्स के ऊपर, जो कि है अपना ये वाला बॉक्स, एंड मैं इसमें लगा देता हूँ अपना रेफ और अपन इसको असाइन कर देते हैं सेलेक्ट रेफ। वेल, एक कैच है यहाँ पे, और कैच यहाँ पे ये है कि ये पार्टी साइज का रेफ है और एक और सेलेक्ट बॉक्स अपन यहाँ पे यूज कर रहे हैं जो कि है अपना टाइम का। तो मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ, मैं इसका नाम सेलेक्ट ना करके मैं इसे कर देता हूँ पार्टी साइज रेफ। अब इसे यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड यहाँ आके इसमें पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर अपने पास रेफरेंस एक इशू दे रहा है और इशू ये दे रहा है कि आप देखिए, मैं इसको ऊपर होवर करता हूँ, ये कह रहा है कि आप H T M L select object और अनडिफाइंड को असाइन नहीं कर सकते, H T M L select object और नल से। तो यहाँ पे नल और अनडिफाइंड का इशू आ रहा है। वेल प्रीटी इजी, मैं ऊपर जाता हूँ एंड अपन अनडिफाइंड को भी हैंडल कर लेते हैं। तो यहाँ मैं आता हूँ और इसे कहता हूँ एलिमेंट तो हो ही सकता है, साथ ही साथ में अनडिफाइंड भी हो सकता है। तो मैं कर देता हूँ अनडिफाइंड एंड अब एरर अपना यहाँ से चला जाना चाहिए। तो यहाँ पे आते हैं, इसके ऊपर होवर करते हैं, अभी भी इसके अटका हुआ है कि अनडिफाइंड को आप नल से नहीं कर सकते, पर अपन उसे कर दिया है। मैं सेव करता हूँ, देखिए आपको चेंजेस मिलते हैं। स्ट्रेंज, अभी भी यहाँ पे अपने को एरर देखने को मिल रहा है, जिसके ऊपर अगर मैं होवर करूँ देन अपने को यहाँ पे मिलेगा कि आप अनडिफाइंड को अभी भी एक्सेस नहीं कर सकते। वेल मे बी मैं केस समझ गया। यहाँ पर अपन ऊपर आते हैं एंड यहाँ से अनडिफाइंड को कट करते हैं एंड इसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू नल डाल देते हैं, जिससे अपन बता सकें कि इसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू नल रहेगी। अब अगर अपन यहाँ पे देखें तो अपने को एरर देखने को नहीं मिलेगा। ये देखिए किसी तरह का एरर नहीं है एंड अपन इसे रेफरेंस, रेफरेंस भी दे दिया। चलिए एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं कि अपना ये रेफरेंस सही से काम करेगा भी या नहीं करेगा। तो मैं काम करता हूँ, यहाँ से अवेलेबिलिटी हुक को करता हूँ कट, कि अब मैं इसे कॉल नहीं करने वाला। एंड मैं यहाँ से कंसोल पे लॉग करके देखता हूँ कि क्या चीज़ें वर्क करती हैं। तो मैं करता हूँ कंसोल लॉग एंड जो भी मेरे पास पार्टी साइज रेफरेंस है, party size reference dot current dot value. तो चलिए इसकी वैल्यू देखते हैं क्या आती है अपने साथ। इसे मैं यहाँ से कट करता हूँ एंड यहाँ पे टाइप दे देता हूँ कि ये अपना है पार्टी बॉक्स, जिसकी मैं वैल्यू दे देता हूँ ये। इसे मैं यहाँ से सेव करता हूँ। सेव करने के बाद सीधा चलते हैं ब्राउजर पे, तो मैं ब्राउजर में आ गया एंड यहाँ पर अपन सीधा चलते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने भी यहाँ पे इसको यूज़ किया एंड then मुझे पता चला कि अपन यहाँ पे नल प्रॉपर्टीज को भी डाल सकते हैं, पर खैर कोई बात नहीं, इसे मैं यहाँ से कट करता हूँ एंड आप अपन आते हैं यहाँ पे साइन इन बटन पे। साइन इन पे तो क्यों, अपन सीधा चलते हैं एक रेस्टोरेंट पेज पे। तो मैं यहाँ पर आता हूँ एंड एक रेस्टोरेंट की जगह इस बार मैं चलता हूँ सीधा रामाकृष्ण इंडियन रेस्टोरेंट पे। ओपन हो गया अपना रेस्टोरेंट एंड ये अपने पास आ गया अपना कंसोल। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, पार्टी साइज सेलेक्ट करूँगा फोर एंड then यहाँ पे फाइंड अ टाइम पे प्रेस करूँगा। जैसे प्रेस करूँगा आप देखेंगे पार्टी साइज फोर, जिसमें से पार्टी साइज तो यहाँ पर अपना ये टेक्स्ट है एंड फोर इसकी वैल्यू है। तो कुछ इस तरह से अपन ने रेफरेंस की मदद से वैल्यू ली। अब ये री रेंडर नहीं होगा, बहुत ही ज़्यादा परफॉर्मेंस फ्रेंडली है। इससे अपन जाके डॉम पे जाके इसकी वैल्यू रीड कर रहे हैं, तो ये वैल्यू रीडिंग में री रेंडरिंग नहीं करेगा और एप्लीकेशन की Performance बचेगी। बल्कि मैं चाहता तो यूज स्टेट से भी सारा काम कर देता, लेकिन मुझे कॉन्सेप्ट को समझाना जरूरी था, इसलिए मैंने आपको चीज़ों को समझाया। तो अब क्योंकि अपने को यहाँ पे पार्टी साइज की वैल्यू मिल रही है, तो मैं इसे यहाँ से कट करने वाला हूँ एंड कट करके मैं सिंपल सा इसे भी कट कर देता हूँ एंड कट करके मैं अब की बात इसे अनकमेंट करके और जो भी अपनी पार्टी साइज की वैल्यू है वो यहाँ देने वाला हूँ। तो ये अपन ने इसकी वैल्यू पास कर दी। अब ये अपने सामने इशू कर रहा है, ये कह रहा है कि string undefined not accessible to the string. इसके लिए मैं एक काम करता हूँ, पार्टी साइज को स्ट्रिंग में कॉन्कैटिनेट कर लेता हूँ या कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे करूँगा स्ट्रिंग, उप्स, करता हूँ स्ट्रिंग एंड ये कन्वर्ट कर देगा अपने स्ट्रिंग के अंदर इसे, तो अब अपना इशू चला जाएगा। अब बचता है यहाँ पे टाइम, तो टाइम के लिए भी अपन सेम काम करेंगे। मैं अगेन आता हूँ यहाँ पर एक और रेफरेंस क्रिएट करता हूँ, कॉपी पेस्ट, एंड यहाँ पर ये पार्टी साइज का रेफ नहीं होगा, ये होगा टाइम रेफ, ठीक है, टाइम का रेफरेंस होगा, सेलेक्ट बॉक्स रहेगा, बिल्कुल सब कुछ सही है। टाइम रेफ को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड सीधा चलते हैं नीचे एंड यहाँ आने के बाद टाइम के लिए भी मेरे पास एक इनपुट सेलेक्ट बॉक्स है, यहाँ पर मैं करूँगा इसे को भी मैं रेफरेंस दे देता हूँ रेफ, और जिस रेफ को मैं प्रोवाइड करूँगा वो है टाइम रेफ। टाइम का रेफरेंस यहाँ पे मिल गया, सीधे आते हैं यहाँ पे एंड एक और काम करते हैं, इसे भी कंसोल लॉग करा के देख लेते हैं, मे बी अपन गलत हो। इसे मैं कंसोल पे प्रिंट करा के देखूंगा, कंसोल डॉट लॉग, एंड यहाँ पर मैं करने वाला हूँ टाइम, टाइम और जो टाइम अपन देखने वाले हैं वो है, यहाँ पर इसे मैं करता हूँ सेव एंड अब अपन चलते हैं वापस से ब्राउजर में एंड यहाँ पर अब मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल तो, एंड अब अपन करके देखते हैं टाइम को एंटर। तो मैं टाइम यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा फोर पी एम एंड मैं करता हूँ फाइंड टाइम एंड अपने को देखिए यहाँ पे टाइम भी मिल गया। अब क्योंकि अपने को यहाँ पे टाइम भी मिल रहा है तो मैं इसे कमेंट करता हूँ एंड टाइम रेफ को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद इसे अनकमेंट करता हूँ लाइक ऐसे, एंड टाइम को भी यहाँ पे ऐसे स्ट्रिंग फॉर्मेट में पास कर देता हूँ। मैं करता हूँ यहाँ पे स्ट्रिंग, अब स्ट्रिंग एंड इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ अपना टाइम। अब देखिए लास्टली अपने पास बचा है यहाँ पे डेट। डेट का यहाँ पे एक अलग सिनेरियो है। डेट के साथ प्रॉब्लम ये है कि इसके लिए अपन ने ऑलरेडी एक रेफरेंस क्रिएट करा हुआ है, या कहूँ तो स्टेट क्रिएट की हुई है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, क्योंकि अपन ने स्टेट तो यहाँ पे क्रिएट कर ही रखी है, तो इसके लिए एक और स्टेट क्रिएट कर लूँगा ताकि मैं यहाँ पे सिर्फ डेट को स्टेटिफाई कर सकूँ। यहाँ पे मैं जिस डेट को लेके आ रहा हूँ उस डेट के अंदर डेट और टाइम दोनों हैं।
आप सभी को पता है कि एक डेट के अंदर का जो फॉर्मेट होता है वो कुछ ऐसा होता है कि मान लीजिए टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री फिर जीरो वन जीरो वन एंड उसके बाद टी लगा के यहाँ पे होता है अपने पास एक टाइम, ठीक है। तो अभी अपने ऐसे फॉर्मेट की जगह अपने को क्या चाहिए, अपने को सिर्फ यहाँ पे डेट चाहिए, टाइम के बाद की वैल्यू नहीं चाहिए। ऐसे केस के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा एक स्टेट। तो मैं यहाँ पे डेट के नीचे ही स्टेट क्रिएट कर लेता हूँ कॉन्स्ट, और मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पे date set date is equals to use state, और इसकी जो करंट वैल्यू है वो अपन यहाँ पे चलिए अभी पास नहीं करते, यहाँ पे सबसे पहले इसको फिल करते हैं। तो मैं यहाँ पे करूँगा सेट डेट, ताकि जैसे अपने पास यहाँ पे डेट आए तो उसकी उसको मैं सेट कर दूँ। अब यहाँ पे डेट के साथ मैं क्या गेम करने वाला हूँ कि जो भी अपने पास डेट आई है, ठीक है, डेट से मेरा मतलब है ये नॉर्मल जो इस स्कोप की डेट है, ये डेट एक कंप्लीट स्ट्रिंग है पूरे डेट की। खैर अभी तो स्ट्रिंग नहीं है, तो सबसे पहले तो इसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो मैं करता हूँ टू I S O string, तो ये अपने को एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा एंड उस स्ट्रिंग के अंदर डेट और टाइम दोनों है। तो मैं उसको स्प्लिट कर लूंगा पूरी स्ट्रिंग को। तो मैं करता हूँ स्प्लिट, एंड कहाँ से मुझे स्प्लिट करना है, टी से। तो अब पूरी स्ट्रिंग दो भागों में डिवाइड हो जाएगी, टी से पहले के एक फर्स्ट इंडेक्स के अंदर आ जाएंगे, टी के बाद के सेकंड इंडेक्स के अंदर आ जाएंगे। तो यहाँ पर अपने पास आ गई डेट। अब ये जो दो अपने पास एरे आए हैं इसकी फर्स्ट वैल्यू मैं यहाँ से ग्रैब कर लूंगा। ये भी वो प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो गई। अभी यहाँ पे सामने टाइप एरर दे रहा है, तो टाइप एरर के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि ये क्योंकि ये एक स्ट्रिंग होने वाली है तो मैं यहाँ पे असाइन कर देता हूँ कि जो डेट होगी वो भी यहाँ पे एक स्ट्रिंग होगी। तो मैं इसका टाइप दे देता हूँ स्ट्रिंग एंड इनिशियल वैल्यू दे देता हूँ यहाँ पे। अच्छा, इनिशियल वैल्यू काम करते हैं, इसे यहीं से ग्रैब करते हैं एंड ग्रैब करने के बाद मैं इसे करता हूँ यहाँ पे paste and initial value date की जगह मैं कर देता हूँ न्यू, या फिर मैं करता हूँ डायरेक्ट डेट फंक्शन को कॉल जो कि मेन ग्लोबल ऑब्जेक्ट है, एंड मैं इसे यहाँ पे कर देता हूँ न्यू। देखते काम करता है नहीं करता। तो ये यहाँ पे एक न्यू डेट बनाएगा, उसको आज की डेट का ही यहाँ पे डेट डाल देगा। तो मैंने इसे कर लिया फॉर्मेट, काफी घिचपिच हो गया, बट स्टिल यहाँ की करंट डेट इसके अंदर इनिशियल वैल्यू आ जाएगी और जो भी डेट यूजर सेलेक्ट करेगा उसका डेट यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सिंपल सा डेट को ग्रैब करूंगा एंड यहाँ पर आने के बाद इसे पेस्ट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर आता हूँ एंड डेट को ग्रैब तो क्या ही करता हूँ, सिंपल सा कॉमा लगा देता हूँ, वो ऑटोमेटिकली ले लेगा। सारी चीज़ें अपने यहाँ पे आ चुकी है। अब एक काम करता हूँ, मैं इसे यहाँ से सबसे पहले कंसोल पे लॉक कराता हूँ कि चीज़ें सही वे में आई भी हैं या नहीं। इसे कॉपी करता हूँ, अगेन मैं इसे यहाँ से करूँगा कमेंट एंड यहाँ पर आके इसे अनकमेंट करूँगा एंड यहाँ पर मैं उसको ऐसे कैसे पेस्ट कर दूंगा। सिंपल सा मैं इसे करता हूँ सेव, वापस आते हैं अपन अपने ब्राउजर में एंड यहाँ पर आप देखते हैं क्या चेंजेस अपने को देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये अपने पास रहा रिजर्वेशन कंपोनेंट। मैं सिंपल सा पार्टी साइज सेलेक्ट करता हूँ फोर पीपल्स की, डेट सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे इलेवन की, टाइम सेलेक्ट करता हूँ सेवन पी एम एंड करता हूँ फाइंड अ रेस्टोरेंट एंड देखिए सारी वैल्यूज अपने पास आ गई, चाहे वो स्लग हो, टाइम हो, पार्टी साइज हो या फिर डेट हो, सारी वैल्यूज अपने को मिल गई। तो कुछ इस तरह से अपन फॉर्म को मैनेजमेंट कर सकते हैं बिना किसी थर्ड पार्टी यूटिलिटीज़ के और बहुत ही परफॉर्मेंट वे में। यूज रेफ के अलावा भी कई मेथड्स है, वो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, पर यूज रेफ सबसे ज़्यादा यूज होता है बिकॉज ये बाय डिफॉल्ट इनबिल्ड है रिएक्ट के अंदर। अगर मैं यूज रेफ को छोटा सा आपको एक्सप्लेनेशन देना चाहूँ, अगर आपने जावास्क्रिप्ट को स्टडी किया है देन आप सभी जानते हैं कि ये अगर मुझे इस एलिमेंट को यहाँ पे इंस्पेक्ट करना है तो मुझे इसे एक आईडी देनी होती है एंड आईडी देके फिर मैं यहाँ पे कंसोल में आके document dot get element by ID से वो वैल्यू ले सकता हूँ। ठीक उसी तरह से जब अपन यहाँ पे रेफरेंस क्रिएट करते हैं तो रेफरेंस असाइन करने के बाद रिएक्ट उसको एक पर्टिकुलर आईडी दे देता है जिसकी हेल्प से उसके ऊपर नजर रख सकता है एंड अपन जब चाहे उसकी करंट वैल्यू, उसकी इनिशियल प्रॉपर्टीज कुछ भी चेंज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड जो भी डेटा आपने ग्रैब किया उसको सर्वर पे हिट करते हैं।